आइए शुरू करते हैं जनवरी मंथ के इम्पोर्टेंट current affairs जो आने वाले bpsc 67 और bpsc cdpo exam के लिए बहुत बहुत महत्वपूर्ण है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोरोना वायरस संक्रमण के कारण बिहार ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के राष्ट्रीय उत्सव में शामिल होने से इनकार कर दिया है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी, कोरोना संक्रमण के चलते बिहार के युवा कलाकारों का दल पुदुचेरी में 12 जनवरी से स्वामी विवेकानंद की जयंती पर आयोजित होने वाले 25वें राष्ट्रीय युवा उत्सव में शामिल नहीं होगा। बिहार सरकार के कला संस्कृति विभाग ने यह फैसला कर लिया है। इसकी विधिवत सूचना केंद्र सरकार को भेज दी गई है। सेकेंड क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अटल पेंशन योजना के आवेदन और पंजीकरण में कौन सा राज्य अव्वल आया है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, बिहार। नवंबर 2021 तक आए आवेदन और पंजीकरण के हिसाब से अटल पेंशन योजना के मामले में बिहार अव्वल स्थान पर है। इस साल दो लाख चौहत्तर हजार नौ सौ सात लोगों ने पंजीकरण कराया। अटल पेंशन योजना की शुरुआत प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 1 जून 2015 को की गई थी। इस योजना के अंतर्गत लाभार्थियों की 60 वर्ष की आयु होने के बाद एक हज़ार रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक की धनराशि पेंशन के रूप में प्रतिमाह दी जाएगी। तीसरा नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में पटना कॉलेज की कौन सी स्थापना दिवस मनाई गई है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, एक सौ साठवीं। नौ जनवरी को पटना कॉलेज की 160वीं स्थापना दिवस मनाई गई। इस उपलक्ष्य पर 160 गुब्बारे उड़ाए गए। पटना कॉलेज की स्थापना 9 जनवरी अठारह को हुई थी। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखने की घोषणा की है? सही आंसर है हमारा option number A, general Bipin Rawat. Uttar Pradesh सरकार ने एक बार फिर फैसला लेते हुए मैनपुरी के सैनिक स्कूल का नाम बदलने का निर्णय लिया है। देश की सेवा में अपने प्राणों की आहुति देने वाले जनरल बिपिन रावत की शहादत को नमन करते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जनपद मैनपुरी स्थित सैनिक स्कूल का नाम जनरल बिपिन रावत सैनिक स्कूल करने का निर्णय किया है। मैनपुरी स्थित सैनिक स्कूल की शुरुआत 1 अप्रैल 2019 को हुई थी। उत्तर प्रदेश सरकार और रक्षा मंत्रालय के बीच 30 अप्रैल 2015 को हुए एक समझौते के आधार पर इस स्कूल की स्थापना की गई थी।
हाल ही में किस राज्य में खेलो इंडिया गेम 2023 का आयोजन करने की घोषणा की गई है? सही आंसर है हमारा option number C, Madhya Pradesh. Khelo India games की शुरुआत भारत में खेल संस्कृति को पुनर्जीवित करने के लिए की गई थी। 2021 के खेलो इंडिया गेम्स को कोविड संकट के कारण स्थगित कर दिया गया था। अब इसे जनवरी 2022 में हरियाणा में आयोजित आयोजित किया जाएगा। खेलो इंडिया गेम्स 2022 से 23 का आयोजन मध्य प्रदेश में किया जाएगा। मध्य प्रदेश कैबिनेट ने हाल ही में भोपाल से खेलों की मेजबानी करने की मंजूरी दी है। छठा नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में L I C DG zone का उद्घाटन कहाँ किया गया है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर बी, मुंबई। भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी ने डिजिटल फुटप्रिंट को बढ़ाने के अपने प्रयास के तहत बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स मुंबई में डीजी जोन का उद्घाटन किया है। एलआईसी के डीजी जोन का उपयोग ग्राहक ऑनलाइन पॉलिसी खरीदने, प्रीमियम का भुगतान करने और अन्य सेवाओं का लाभ उठाने के लिए कर सकते हैं। टेक संचालित जीवन बीमाकर्ता बनने के अपने प्रयासों के एक हिस्से के रूप में एलआईसी डीजी जोन परिसर में स्थापित कियोस्क के माध्यम से अपने उत्पादों और सेवाओं से संबंधित जानकारी प्रदान करेगा। एलआईसी की स्थापना 1 सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी। एलआईसी के अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। एलआईसी का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा। सेवन नंबर क्वेश्चन से के बारे में बताने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि जितने भी क्वेश्चन हैं वो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और ऐसे ही क्वेश्चन जानने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई भी नया क्वेश्चन अपलोड करूँ तो वो सबसे पहले आपको मिले। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ नामक एक अभियान शुरू किया है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय स्टेट बैंक। भारतीय state bank general insurance limited ने टैक्स बचाने के लिए स्थाप स्वास्थ्य बीमा खरीदने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए बहाने छोड़ो टैक्स बचाओ नामक एक अभियान शुरू किया है। यह स्वास्थ्य बीमा को चुनने के अन्य लाभों पर भी प्रकाश डालेगा। इस अभियान का उद्देश्य इस बारे में जागरूकता बढ़ाना है कि कैसे स्वास्थ्य बीमा खरीदने से लोगों को टैक्स बचाने में मदद मिल सकती है। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस की स्थापना 14 फरवरी 2009 को हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में स्थित है। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के एमडी और सीईओ प्रकाश चंद्र कांडपाल हैं। एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का टैगलाइन है सुरक्षा और भरोसा दोनों।
एट नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने किस राज्य में परियोजना निरामय की शुरुआत की है? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, असम। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने असम में पीरामल स्वास्थ्य और सिक्को के सहयोग से 8 January 2022 को परियोजना निरामय की शुरुआत की। इसे राज्य में सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल वितरण को मजबूत करने के लिए डिजिटल स्वास्थ्य प्रौद्योगिकी के एकीकरण को प्रदर्शित करने के लिए लॉन्च किया गया है। हाल ही में असम में नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल के नौवें संस्करण का उद्घाटन किया गया। नौवां क्वेश्चन है हमारा, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया? सही आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर डी, 10 जनवरी। विश्व हिंदी दिवस हर वर्ष 10 जनवरी को मनाया जाता है। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह ने यूपीए की सरकार में साल 2006 को विश्व हिंदी दिवस की घोषणा की। विश्व हिंदी दिवस दुनिया भर के भारतीय दूतावास में मनाया जाता है। पहला हिंदी दिवस सम्मेलन 10 January 1975 को महाराष्ट्र के नागपुर में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का उद्देश्य दुनिया भर में हिंदी का प्रचार प्रसार करना था। हाल ही में भारत के तिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने? सही आंसर हमारा option number B, Bharat Subramaniam. Bharat के युवा शतरंज खिलाड़ी भरत सुब्रमण्यम देश के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। उन्होंने इटली में एक टूर्नामेंट में तीसरे और अंतिम ग्रैंड मास्टर मानदंड हासिल किया और यह उपलब्धि हासिल की। चेन्नई के चौदह वर्षीय खिलाड़ी कैटोलिका में आयोजित प्रतियोगिता के नौवें दौर में छः दशमलव पाँच अंक हासिल कर चार अन्य खिलाड़ियों के साथ सातवें पायदान पर रहे। उन्होंने यहां अपना तीसरा ग्रैंड मास्टर मानदंड प्राप्त करने के साथ अपेक्षित पच्चीस सौ ई एल ओ अंक भी हासिल कर लिया। भारत से पहले मित्राभ गुहा पिछले साल नवंबर में बहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे, जबकि उनसे दो दिन पहले संकल्प गुप्ता इकहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने थे। भारत के पहले ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद थे। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किस कोर्ट में राजस्व व आर्म्स एक्ट के मामले में सुनवाई करते हुए निर्णय संस्कृत में लिखे गए? सही आंसर है हमारा option number A, Jhansi. Jhansi commissionerate court के राजस्व व आर्म्स एक्ट के मामले में सुनवाई करते हुए मंडलायुक्त ने दोनों निर्णय संस्कृत में लिखे। उत्तर प्रदेश के किसी भी राजस्व न्यायालय में यह फैसला जो संस्कृत में लिखा गया है, धार्मिक कर्मकांड तथा शिक्षा क्षेत्र के सीमित पाठ्यक्रम तक ही सिमट कर रह गई। संस्कृत को मान देते हुए झांसी मंडलायुक्त ने यह ऐतिहासिक निर्णय लिया। झांसी में स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन किया गया था। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है एग्जाम के लिए। बारहवां क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किसे एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है?
सही आंसर है हमारा option number B, Urjit Patel. हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर उर्जित पटेल को बीजिंग स्थित एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक AIIB का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अक्टूबर 2021 में केंद्रीय वित्त मंत्री ने AIIB के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की छठी वार्षिक बैठक में भाग लिया। एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक एक बहुपक्षीय विकास बैंक है, जिसका उद्देश्य एशिया में सामाजिक आर्थिक परिणामों को बेहतर बनाना है। इसकी स्थापना AIIB आर्टिकल्स ऑफ एग्रीमेंट नामक एक बहुपक्षीय समझौते के माध्यम से की गई है। इसका मुख्यालय बीजिंग में है और जनवरी 2016 में इसका परिचालन शुरू हुआ।